आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ चावल की एक नाश्ता की recipe. झटपट बन भी जाता है और बहुत ही हेल्दी एक नाश्ता की recipe है। जब रोटी सब्जी खाने का मन ना हो तो ये नाश्ता आप बना के इजीली आप खा सकते हो। नमस्कार, cooking fanatic चैनल में आप सबका स्वागत है। तो चलिए recipe बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने एक कप चावल को तीन घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। नॉर्मल जो चावल घर में रहता है वही चावल है। और उसके बाद उसका पानी छान लिया है। अब हम इसमें मिक्सी जार में डाल देंगे। साथ में इसमें डाल देंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा और दो हरी मिर्च, हाफ कप दही और डाल देंगे वन फोर्थ कप पानी। अच्छे से इसको फाइन पेस्ट बना लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे हाफ कप सूजी। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। सूजी मिक्स करने के, अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसे रेस्ट करने के लिए दस पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देना। अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक को अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे एक teaspoon baking powder, half teaspoon baking soda और अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे। आपके पास अगर बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर ना हो, इसके जगह आप इनो का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अच्छे से मिक्सड हो चुका है। अब एक तड़का लगाते हैं। उसके लिए एक तड़का पैन लेंगे, उसमें डाल देंगे एक टीस्पून मस्टर्ड सीड, सरसों का दाना, और डाल देंगे हम इसमें एक टीस्पून साबुत जीरा और डाल देंगे एक टीस्पून सफ़ेद तिल होता है वो डाल देंगे और डाल देंगे दो टेबल स्पून हम इसमें तेल डाल देंगे। अच्छे से इसको गरम करके फिर हम इसे तड़का दे देंगे। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। बहुत ही हेल्दी recipe है, नाश्ता है ये। आप इजीली ब्रेकफास्ट में भी दे सकते हो, ऐसे नाश्ते में खुद खा भी सकते हो। अब एक केक टिन लेंगे, उसमें कुछ तेल लगा देंगे। अगर आपके पास एक केक टिन ना हो, कोई भी थाली हो या कोई भी बर्तन हो इस तरह का फ्लैट फ्लैट टाइप का, तो उसमें आप इस तरीके से तेल लगा के उसमें बैटर डाल के बना सकते हो।
अब गैस के ऊपर कढ़ाई चढ़ा देंगे, उसमें डाल देंगे पानी, करीब करीब एक से डेढ़ कप पानी डाल देंगे हम और एक स्टैंड लगा देंगे इसमें। आपके पास अगर कोई स्टैंड ना हो, कोई कटोरी इसमें लगा देना और उसके ऊपर ये बैटर के टिन या थाली आप रख देना। उसके बाद ढक के मीडियम से लो फ्लेम पर रख के आप 10 से 15 मिनट के लिए इसे स्टीम होने देना। 15 मिनट बाद हम इसे देखेंगे। देखिए इस तरीके से एक टूथपिक लेंगे और इसे चेक कर लेंगे अच्छे से हुआ है क्या नहीं। अगर टूथपिक अच्छे से निकल बाहर आ जाता है तो इसका मतलब ये हो गया अच्छे से। उसके बाद इसका हम ठंडा कर लेंगे और ठंडा करने के बाद चारों साइड हम चाकू से थोड़ा इसको निकाल लेंगे ताकि अच्छे से इस टीन से हम इसको निकाल सकते हैं। अब एक बड़ा वाला थाली में इसको निकाल लिया है। अब ऊपर हम थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और हम इसमें डाल देंगे थोड़ा चाट मसाला ऊपर से। खाने में बहुत ही अच्छा लगता है ऐसे चाट मसाला और लाल मिर्च के साथ। और थोड़ा सा ऊपर में हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटा हुआ टमाटर और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। कभी-कभी हमें रोटी सब्जी खाने का मन नहीं करता है तो ये बना के एक बार ट्राई कीजिए, उम्मीद है आप लोगों को ज़रूर पसंद आएंगे। तो चलिए इसको काट के हम सर्व कर लेते हैं। आप कोई भी चटनी या हरा चटनी या नारियल के चटनी के साथ इसे सर्व कर सकते हो, बहुत ही अच्छा लगता है, खासकर नारियल के चटनी के साथ। तो चलिए इसको प्लेट में सर्व कर लेते हैं। recipe अगर पसंद आए एक लाइक ज़रूर कर देना और मेरी recipe कैसे लग रही है आप लोगों को कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ, तब तक अपना ख्याल रखना।